आप सभी को बताना चाहता हूँ इस वक्त की जो है सबसे बड़ी अपडेट के बारे में, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो है निकल के आ रहे हैं। छत्तीसगढ़ में इस वक्त की काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी। जी हाँ, तो छत्तीसगढ़ जो है बीजेपी की बड़ी घोषणा, जिसमें डिप्टी सीएम माननीय श्री विजय शर्मा जी की बड़ी घोषणा। जी हाँ, किसानों का कर्जा माफ होगा। जी हाँ, छत्तीसगढ़ के किसानों का बैंकों का जो है लोन माफ होने वाला है। छत्तीसगढ़ के किसानों का बैंकों का जो है कर्जा माफ होने वाला है। अगर हम बात करें कितना माफ होगा, तो किसानों का बैंकों का जो है एक लाख रुपए तक का कर्जा माफ होगा। इसके अलावा 18 लाख गरीब परिवारों को पीएम आवास योजना का किस्त जो है जारी होने वाला है। प्रधानमंत्री आवास योजना की राशि भी जारी होने वाला है। जो वादे, जो घोषणा पत्र, जो चीज़ें मोदी की गारंटी में शामिल थे, जो वादे आप लोगों से किए गए थे, उन सभी वादों को पूरा करने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार, उन सभी वादों को पूरा करने के लिए बीजेपी की गवर्नमेंट जो है प्रतिबद्ध है। और देखिए, एक बार जो है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा हम सभी के लिए घोषणा पत्र जो जारी किए जाते हैं, जो मोदी की गारंटी है, हमारे सीएम विष्णु देसाई जी के द्वारा साफ तौर पर यही कहा जाता है कि बीजेपी की गवर्नमेंट जो है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, विष्णु देसाई की सरकार जो है हर एक तरह से प्रतिबद्ध है कि मोदी की गारंटी को पूरा करना। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा, बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा कहीं ना कहीं आप सभी के लिए ही, आप सभी की उम्मीदों पर खरा उतरा जाएगा। और आप सभी के हर एक वादों को जो है, जो भी वादे, जो भी मैनिफेस्टो, जो भी घोषणा पत्र हमने आप सभी के लिए जारी किए हैं, उन सभी वादों को, उन सभी घोषणा पत्रों को पूरा करेंगे। ये बीजेपी गवर्नमेंट्स का सबसे मेन लक्ष्य है और उन्होंने कहा और उन सभी वादों को भी पूरा किए जाएंगे। <clears throat> अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ बीजेपी की सबसे बड़ी घोषणा आप सभी के लिए deputy Sharma Vijay Sharma, deputy CM Vijay Sharma, जी हाँ, माननीय श्री विजय शर्मा जी ने जब चुनाव चुनाव था तो चुनाव के वक्त हर एक जगह उनके द्वारा सिर्फ यही चीज़ें कहा जाता था कि जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, बीजेपी की गवर्नमेंट आएगी, तो छत्तीसगढ़ के सभी किसानों का बैंकों का जो है कर्जा माफ करने का काम छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा किया जाएंगे। छत्तीसगढ़ में सभी किसानों का बैंकों का जो है लोन, छत्तीसगढ़ के किसानों का बैंकों का जो है कर्जा माफ करने का काम जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा किए जाएंगे। कैसे भी करके हर एक कोशिश जो है किए जाएंगे और आप सभी किसानों का बैंकों का कर्जा जो है एक एक करके जो है माफ होगा। ये जो है माननीय श्री उप मुख्यमंत्री जी विजय शर्मा जी का साफ तौर पर यही कहना था। तो हो सकता है कि बहुत जल्द आप सभी को ये चीज़ें जो है देखने को मिल पाएगा, किसानों का होगा कर्ज माफ, क्योंकि कहीं ना कहीं जो है किसानों को पता था कि बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा देर से ही सही, लेकिन जो गारंटी थी, जो वादे थे, जो मोदी की गारंटी थे, जो आप लोगों से जो वादे किए गए थे, उन सभी वादों को, उन सभी घोषणा पत्रों को, उन सभी चीज़ों को कहीं ना कहीं पूरा करने का काम जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा किए जाएंगे। कहीं ना कहीं उन सभी वादों को पूरा करने के लिए बीजेपी की गवर्नमेंट जो है, बीजेपी की सरकार जो है प्रतिबद्ध है, तत्पर है और इसीलिए जो है आप सभी के लिए घोषणा पत्रों में जो है जारी किए गए हैं। और आप सभी को बताना चाहता हूं कि मैक्सिमम जो है छत्तीसगढ़ के सभी किसानों का एक एक लाख रुपए तक का कर्जा माफ़ी जो है आप सभी को जो है देखने को मिल पाएगा। अगर आपका किसी बैंक में दो लाख रुपए का कर्जा है या तीन लाख रुपए का कर्जा है या चार लाख या पाँच लाख रुपए का कर्जा है, तो वहाँ पर मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, दो लाख का कर्जा है, तीन लाख, चार लाख या पाँच लाख, तो वहाँ पर आपका जो है एक लाख रुपए तक का बैंकों का जो है कर्जा माफ़ी जो है देखने को आप सभी को जो है मिल पाएगा। तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा, बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा हम सभी के लिए जितने भी घोषणा पत्र होते हैं, जितने भी अपडेट होते हैं, जितने भी मैनिफेस्टो जो आप सभी के लिए निकल कर आते हैं, वो हर एक घोषणा पत्र, वो हर एक चीज़ें आप सभी के लिए कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। वो हर एक अपडेट आप सभी के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरी आप सभी को जो है देखने को मिल पाता है। तो छत्तीसगढ़ बीजेपी की बड़ी घोषणा आप सभी के लिए इस वक्त जो है निकल कर आ रहा है। डिप्टी सीएम विजय शर्मा की सबसे बड़ी घोषणा है, किसानों का होगा कर्ज माफ। सबसे पहले तो किसानों का बैंकों का जो है कर्ज माफी जो है देखने को मिल पाएगा। छत्तीसगढ़ के सभी किसानों का बैंकों का जो है एक लाख रुपए तक का कर्जा माफ होगा और करीब जो है अट्ठारह लाख गरीब परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना का पैसा, करीब अट्ठारह लाख गरीब परिवारों को उनका जो है खुद का घर, उनका उनको जो है उनका खुद का जो है आवास मिलने वाला है, पीएम आवास मिलने वाला है। और बहुत से छत्तीसगढ़ में गरीब परिवार ऐसे हैं जिनके पास रहने के लिए घर नहीं होता। जी हाँ, बहुत ऐसे गरीब परिवार हैं जिनके पास रहने के लिए खुद का घर नहीं होता। और छत्तीसगढ़ में अगर हम जनसंख्या की बात करें तो ढाई से तीन करोड़ की जनसंख्या है, जिसमें 18 लाख गरीब परिवार ऐसे हैं जिनके पास रहने के लिए उनका घर नहीं है, रहने के लिए उनका खुद का घर नहीं है, क्योंकि खुद का घर नहीं है। तो इसी को देखते हुए विष्णु देसाई सरकार के द्वारा पहली कैबिनेट की बैठक में, जी हाँ, आप सभी के लिए जो विष्णु देसाई की सरकार बनी तो प्रथम कैबिनेट की बैठक में ही, कैबिनेट बैठक में ये महत्वपूर्ण फैसला आप सभी के लिए जो है लिया गया। क्योंकि देखिए, इसी वजह से छत्तीसगढ़ के सभी जो गरीब परिवार रहते हैं, जो परेशान रहते हैं, क्योंकि बहुत से गरीब परिवार ऐसे हैं बहुत ज़्यादा जिनके पास रहने के लिए और सिर ढकने के लिए जो है उनका खुद का घर नहीं है। तो उनको जो है देखते हुए, उनकी गरीबी को देखते हुए बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा ये काम किया गया है। क्योंकि कांग्रेस की जब सरकार थी ना, <clears throat> तो जो सुविधा आप लोगों को बीजेपी गवर्नमेंट्स में देखने को मिल रहा है, जो 18 लाख गरीब परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना, वो शायद जो है आप लोगों को बीजेपी गवर्नमेंट्स में जो है आपको देखने को मिल रहा है, वो आपको कांग्रेस की सरकार में देखने को नहीं मिलता। क्योंकि कांग्रेस सरकार में जो है पीएम आवास योजना को पूर्ण तरीके से जो है पीएम आवास योजना को छत्तीसगढ़ में बंद कर दिया था। और अब जो है छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा आप सभी के लिए पीएम आवास योजना को फिर से जो है चालू किया गया है, पीएम आवास योजना को फिर से जो है लागू किया गया और कहीं ना कहीं आप सभी के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा आप सभी के लिए जो है काम किए जाते हैं और एक के बाद एक आप सभी के लिए जितने भी घोषणा पत्र होते हैं, एक के बाद एक आप सभी के लिए जितने भी चीज़ें जो निकल के आते हैं, वो अपने आप में ही काफ़ी बड़ी चीज़ें हो जाती हैं, वो अपने आप में ही काफ़ी महत्वपूर्ण जो है देखने को मिल पाता है। इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो किसानों का जो है बैंकों का एक लाख रुपए तक का कर्जा माफ़ होगा, जो कि सबसे बड़ी चीज़ें हो जाती हैं। साथ में अगर हम देखें तो करीब 18 लाख गरीब परिवारों को उनका खुद का घर मिलने वाला, 18 लाख गरीब परिवारों को पीएम आवास योजना के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना जो है मिलने वाला है। ये भी चीज़ें बहुत बड़ी चीज़ें हो जाती हैं अपने आप में। तो डिप्टी सीएम विजय शर्मा की जो है सबसे बड़ी घोषणा आप सभी के लिए इस वक्त जो है निकल कर आ रहा है। तो छत्तीसगढ़ में बीजेपी की बड़ी घोषणा और भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा आप सभी के लिए जितने भी अपडेट होते हैं, आप सभी के लिए जितने भी घोषणा पत्र होते हैं, जितने भी मैनिफेस्टो होते हैं जो आप सभी के लिए निकल कर आते हैं, वो अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है, अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है हो पाती हैं। तो किसानों का, बैंकों का जो है जल्दी एक लाख रुपए तक का कर्जा माफ आप सभी का होने वाला है। I hope जितने भी जानकारी, जितने भी अपडेट मैंने आप सभी को बताया, सभी जानकारी अपडेट आपको पसंद आया हो। मेरे द्वारा दी गई हुई जानकारी अपडेट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक करना। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हो तो प्लीज़ जो है चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को आपको ऑन करके रख लेना एंड प्लीज़ वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। जितना ज़्यादा लोगों तक वीडियोस को पहुंचाएंगे, जितना ज़्यादा सभी लोगों तक वीडियोस को शेयर करेंगे, उतने ही ज़्यादा वीडियोस पहुंच पाएगा। Thank you so much, मिलते हैं।